नमस्कार, india home made में आप सबका स्वागत है। आज की रेसिपी है tamatar ki chutney गुड़ के साथ। ये चटनी बहुत ही टेस्टी होती है और बनाना भी बहुत आसान है। धीमे आंच पर कढ़ाई में डालेंगे फोर टू फाइव टेबल सरसों का तेल। जब तेल हल्का गर्म हो जाए, आठ से नौ बारीक कटी लहसुन की कलियों को इसमें डाल के हल्का सुनहरी होने तक भून लेंगे। फिर डालेंगे वन टीस्पून पंचफोरन, साथ में एक सूखी लाल मिर्च, दो तीखी वाली हरी मिर्ची डालेंगे। अब डालेंगे मोटा दरदरा, बारीक नहीं, मोटा दरदरा ग्राइंड किए हुए पाँच से छः लाल टमाटर। थोड़ा चला ले, फिर डालें। वन फोर टी स्पून नमक, डेढ़ कटोरी कुटा गुड़। मीडियम फ्लेम पे चला लेंगे। तीन से चार मिनट ढककर पकाएँगे। फिर से खुलकर एक बार चला लेंगे और ढककर फिर से पकाएँगे। टमाटर यहाँ पर पक चुकी है और गुड़ मेल्ट हो गया है। हाई फ्लेम पे चलाते हुए चटनी को ड्राई कर लेंगे। चटनी बनकर तैयार है। ठंडी होने पे ये और गाढ़ी हो जाएगी। बहुत ही टेस्टी चटनी बनकर तैयार है। पंद्रह से बीस दिन इसे स्टोर कर सकते हैं। इसमें पानी नहीं होना चाहिए। इसे आप पूड़ी, पराठा, रोटी, दाल चावल किसी के साथ भी खा सकते हो। एक बार इस चटनी को बना के देखना, बहुत टेस्टी लगती है।